Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं gujiya. Gujiya तो वही है, लेकिन अंदाज़ बिल्कुल अलग है और स्वाद भी बहुत हटके है। और सबसे बड़ी बात कि ये बिना खोया, बिना मैदा का बनेगा, बनाना भी बहुत आसान है। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, क्योंकि बिल्कुल अलग तरीके का ये गुजिया है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। और अगर मेरे से आपको कोई अलग या कोई भी रेसिपी की जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको उसे बना कर दिखाऊँ। तो चलिए फिर मेरे साथ बने रहें और बनाते हैं गुजिया। तो यहाँ पे मैंने ले रखा है नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड कोकोनट। तो ये मैंने डेढ़ कप लिया है। सौ ग्राम ये नारियल का बुरादा है। जितना नारियल का बुरादा है उतना ही चीनी लेंगे यहाँ पर। और मैंने यहाँ पे दो छोटी इलायची के दाने डाले हैं, इससे काफ़ी अच्छा खुशबू आएगा। अब इन सबको अच्छे से बारीक पीस लेना है। तो देखिए फाइन पाउडर बन गया है, बहुत अच्छे से इसका पाउडर बन के रेडी हो गया है। और अब एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए इसे मैंने निकाल लिया है पूरा और अब इसमें डालना है देसी घी। तो यहाँ पे मैं टू टीस्पून के करीब में घी ले रही हूँ। इससे काफ़ी अच्छा खुशबू और जो हमारी गुजिया है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और मैंने यहाँ पे हाफ कप मिल्क पाउडर लिया है। ये काफ़ी अच्छा स्वाद, खोए जैसा इसका स्वाद देगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट बनेगा इससे। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा मलाई और थोड़ा सा दूध डालकर एकदम बिल्कुल सख्त सा डो तैयार करेंगे। तो ज़्यादा कोशिश करें कि अगर आपके पास मलाई है फ्रेश वाली तो आप उसे ही डालें, बहुत ही अच्छा स्वाद इसका आता है। तो फ्रेंड्स, त्यौहार के समय में क्या होता है ना कि खोया जल्दी मिलता नहीं है और अगर खोया मिल भी गया तो शुद्ध नहीं मिलता है। तो इस स्थिति में आप इस तरह की गुजिया बना सकते हैं, बहुत ही आसान है इसे बनाना। बिगनर्स भी इसे बना सकते हैं क्योंकि फटाफट से बन जाता है। त्योहारों पे घर पे गेस्ट आते हैं तो उनका स्वागत करना तो बनता ही है। तो आप कुछ इस तरह के आसान आसान सी रेसिपी बनाकर अपने गेस्ट का स्वागत कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिन्हें बिल्कुल बारीक काट लिया है, बहुत ही बारीक इसे काटना है। और इसमें मैंने अभी चिरौंजी और ये खरबूजे के बीज डाल दिए हैं।
और ये पिस्ता है जिसे मैंने थोड़ा सा बारीक काट के रखा है, बाद में इसे गार्निशिंग करेंगे, अच्छे से डेकोरेट करेंगे गुजिया को। और इसमें मैंने अभी डाला है शहद। शहद थोड़ा सा सर्दियों में जम जाता है तो ये शहद ही है, आप घबराएँगे नहीं, ये शहद ही है, थोड़ा सा जम गया था तो उसे मैंने डाला है। ये healthy भी होगा और इसका टेक्सचर जो है ना थोड़ा सा सही हो जाएगा, थोड़ा मीठा भी हो जाएगा। साथ ही मैंने दो चम्मच यहाँ पे नारियल का बुरादा डाला है और दो चम्मच मिल्क पाउडर डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें, इससे अच्छी बाइंडिंग आएगी हमारी स्टफिंग में और टेस्ट भी बढ़ेगा। यहाँ पे ये नारियल का जो हमने बनाया है डो, ये बहुत अच्छा सॉफ्ट हो चुका है और बहुत ही सॉफ्ट है। तो अब चलिए आगे देखते हैं कि क्या करना है। तो पहले हाथों में थोड़ा सा चिकनाई लगा लें और बिल्कुल गोला अच्छे से बना ले, थोड़ा सा पोर्शन लेकर। और एक प्लास्टिक को मैंने ले रखा है, इसमें अपने हाथों से इसे पहले दबा दिया है और अब हल्के हाथों से इसे बेल लेना है। तो इसे पूरी के जैसा बेल लें, ज़्यादा मोटा नहीं और ना ही ज़्यादा पतला। ज़्यादा पतला रहेगा तो स्टफिंग इसमें डालेंगे तो ये फट जाएगा, इसलिए बिल्कुल पूरी के जैसा रखना है, ना ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला। तो ये देखिए मैंने इसे बेल लिया है और अब प्लास्टिक को नहीं हटाएंगे, क्योंकि प्लास्टिक को हटाएंगे और इस पे लेयर को, गुजिया वाले जो फ्रेम है उस पे लेयर को रखेंगे अपनी पूरी को तो ये फट जाएगा, इसलिए प्लास्टिक के साथ ही इस पे रखें और अब इसमें स्टफिंग डालें। तो इसमें स्टफिंग आराम से डाल दें, ज़्यादा नहीं, हल्के डाल दें ताकि फटे नहीं और स्टफिंग भी अच्छे से रहे। तो बस देख के डालिएगा यहाँ पर ये कि ज़्यादा मात्रा में नहीं डालें, बिल्कुल जो होता है ना ठूस ठूस के भरने वाली स्थिति वो नहीं डालें, इतना डालें कि हाँ अच्छे से गुजिया हमारा रेडी हो जाए। और जो भी एक्स्ट्रा पोर्शन है उसे हटा देंगे। ये देखिए कितना अच्छा बना है। और प्लास्टिक को धीरे से हटाएंगे और देखिए अच्छे से आराम से बिल्कुल निकल जाता है। और बहुत ही अच्छे से हमारे इतने सारे गुजिया बनकर रेडी हो गए हैं सौ ग्राम के नारियल के बुरादे में। और थोड़ा सा इसे डेकोरेट कर देते हैं। तो थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर लगा दिया ऑरेंज कलर का। और अब जो हम लोगों ने पिस्ता काट कर रखा था बारीक, उसे ऊपर से लगा देंगे ताकि देखने में ये और भी खूबसूरत लगे, अट्रैक्टिव लगे। तो चलिए गुजिया तो बनकर रेडी हो गया है और अब मेहमानों का स्वागत कीजिए। तो इस होली पे या फिर दीपावली पे जो भी फेस्टिवल आए, त्यौहार आए, तो आप इस तरह के गुजिया बनाकर त्यौहार को एंजॉय कर सकते हैं या फिर पार्टी में भी इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए मैं तोड़कर दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कैसा बना है। ये काफ़ी सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बना है। तो चलिए आप सब भी ट्राई कीजिए इसे। Thank you, bye bye, happy Holi.